भूकम सुनते ही रिक्टर इसके लिए आदाता है लेकिन कैसे काम करता है रिक्टर इसके लिए तक्रीबन 2000 साल पहले की बात है चीन ने भूकम नापने के लिए एक जुगार्ट हो जाता वो खुले मैदान में कांसे का छे फीट डायमीटर का चार रग दिया करते थे डायमीटर के चार वो खुले मूँ के आठ ड्रेगन लगा दिया जाते थे नीचे आठ मैदक लगा दिया जाते थे तब कांसे के ही ड्रेगन के मूँ में एक बॉल रग दी जाती थी जब भूकम पाता था तो उसके मू से बॉल छिटक कर मेड़क के मूँ में चली जाती थी जिस सामें जाती थी उसे भूकम की दिशा मान लिया जाता था इस चीनी जुगाड का नाम था ओफिंग डिडो लगबक ऐसे ही जुगाड वले यंत्र पूरी दुनिया में सतियों थक इस्तमाल होते रहे अंदाजा लगत के दिमाग में बिजली कॉंधी उन्हें लगा भूकम मापने का पुछितर पूर्ण और साइंस वाला तरीका निकाला जाए इन दो लोगों में से एक का नाम था चालर्स एफ रिक्टर और दूसरे का पेनो गुटेन बर दोनों काम पर डट गए दोसों से जादा भूकम पर में मैंनिट्यूट और इंटेसिटी मतलब कितना आया और कितनी जोर से यह मापा जाता है रिक्टर स्केल से जब जमीन हिलती है तो एनर्जी निकलती है यह तरंग की रूप में निकलती है तो इसके लिए एक यंत्र बैठाय जाता है सीज्मोग्राफ यह यंत्र भूकम की तरंगों की ताकत और कितने समय तक यह तरंगे एक्टिव रही इस बात का पता लगाता है अब जो सीज्मोग्राफ दुनिया भर में कई जगा लगे हुए है पहरहाल सीज्मोग्राफ को ऐसे एरिया में लगाया जाता है जिससे 100-200 किलोमीटर दूर भूकम पाते हैं भूक तरंगों की तीवरता भूकम का केंद्र और इससे निकलने वाली उठ्जा का पता लगाया जाता है भूकम की तरंगों को रिक्टर स्केल एक से नौ तक के आधार पर मापता है रिक्टर स्केल पर प्रतेक अगली इकाई पिशली इकाई की तुलना में 10 गुना अधिक तीव तीवरता वाला भूकम 5 से किवल एक जादा नहीं होगा बलकि 10 गुना जादा होगा उसी तरह साथ तीवरता का 6 का 10 गुना और 5 का 100 गुना और 4 का 1000 गुना तीवर होगा